Bsc 3rd year botany में इस वीडियो में आप पढ़ोगे next disease red rot of sugarcane, गन्ने में होने वाली Red Rot बीमारी। इससे पहले के वीडियो में हमने बताया भिंडी में वायरस के द्वारा हुई थी और पोटैटो में फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस फंजाई के द्वारा। ये बीमारी भी फंजाई के ही द्वारा होगी, जो खूब पूछी जाती है, जिसको आप डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर के डाउनलोड करके अध्ययन कर सकते हो। क्या होता है, आपने देखा होगा गन्ने का प्लांट या लीव्स इस तरह से, जैसे मान लीजिए लीव्स है तो इसमें रेड स्ट्रीक या धारियाँ दिखाई देंगी लीफ पर, और यदि स्टेम है तो इसके नोड या इंटरनोड के पास या तो छिद्र होगा या रेड कलर का होगा या बीच में रेड धारी बन जाएगी। तो ये बीमारी होती है red rot of sugarcane. किसके कारण होगी? ये कोलेटोट्राइकम फैलकेटम नामक फंजाई के कारण उत्पन्न होती है। देखो हमने ये नाम लिखा है इसमें, कोलेटोट्राइकम फैलकेटम नामक फंजाई के इन्फेक्शन के कारण ये बीमारी उत्पन्न होती है। इन्फेक्शन के कारण होती है। क्या है इसका नाम हम अलग से स्पष्ट लिखे दे रहे हैं, कोलेटोट्राइकम फैलकेटम। इसके कारण ये बीमारी sugarcane में उत्पन्न होती है। क्या होता है इसमें? इसका माइसीलियम इंटर तथा इंट्रासेलुलर दोनों ही प्रकार का होता है, जो कि हाईली ब्रांच्ड सेप्टेट, जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है। और इस माइसीलियम में कोनिडियोफोर पर कोनिडिया उत्पन्न होते हैं तथा इनके बीच-बीच में सेप्टा भी पाए जाते हैं। कंट्रोल कैसे करोगे? फील्ड में इन्फेक्टेड <coughs> लीफ तथा स्टेम को इकट्ठा करके नष्ट कर देना चाहिए।
इसके अलावा गन्ने के स्टेम को हेल्दी तथा स्वस्थ पार्ट्स को ही लगाना चाहिए। क्रॉप्स रोटेशन विधि अपनानी चाहिए और डिजीज रेजिस्टेंट वैरायटी ही बोनी चाहिए। अब देखिए जो हमने बनाया था लीव्स को, इसको आप इस फिगर में देखें, इसमें देखिए ये है इन्फेक्टेड लीफ और ये है इन्फेक्टेड स्टेम। इसमें ये रेड स्पॉट्स हैं और ये रेड स्टिक, तो इनके समूह को हम एसर बुलाई कहेंगे। क्या कहेंगे? ये क्या है? एसर बुलस या एसर बुलाई, सिंगल है तो एसर बुलस। इस भाग से होता हुआ हम सेक्शन काटेंगे तभी इसके कोनिडिया या एसर बुलस दिखाई देंगे। किस तरह से देखो, ये है एक vertical transverse section of host leaf. इसमें ये सबसे बाहर होस्ट एपिडर्मिस, बीच में स्टोमा, ये कोनिडियोफोर और जिस पर ये कोनिडियम पाया जाएगा। बीच बीच में ये क्या होंगे? एसरबुलाई, और ये नीचे माइसीलियम जो ब्रांच्ड होगा और बीच में ये होस्ट सेल्स पाई जाएंगे। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, खूब पूछा जाता है। अब नेक्स्ट डिजीज होगी आपकी सिट्रस कैंकर। इसी में नींबू में या पत्ती में होने वाली बीमारी, जैसे मान लो ये लीफ है और या नींबू है, इसके बीच में डार्क ब्राउन कलर्ड स्पॉट बन जाते हैं और वह बीमारी सिट्रस कैंकर कहलाती है। देखो इसकी पैदावार की, जहाँ जहाँ इसकी पैदावार होती है वहाँ वहाँ फ्रूट स्टेम एंड लीफ पर, लीफ ट्विग्स इत्यादि पर ये बीमारी पाई जाएगी जो स्मॉल डार्क ब्राउन कलर में दिखाई दे देगी। क्या इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है? देखो ये वाली बीमारी बैक्टीरिया के कारण उत्पन्न होगी। इस बैक्टीरिया का नाम है जेंथोमोनास कंपेस्ट्रिस, ठीक, नामक gram negative rod shaped bacteria के कारण होती है।
ये लगभग 1.5 टू इतने एंड इतने साइज में होता है, मतलब मोटाई, लंबाई और इसकी थिकनिंग। स्टोमेटा तथा बैंड्स द्वारा ये एंटर करता है। जिन स्थानों पर अच्छी बरसात होती है तथा टेम्परेचर 20 से 30 तक होता है, वहाँ ये बैक्टीरिया अधिक ग्रो होता है। अब देखिए इसमें कंट्रोल कैसे करोगे डिजीज़ को। आपने कॉमन देखा होगा सभी में सबसे पहले सिम्टम्स, कॉजल ऑर्गेनिज्म और फिर कंट्रोल कैसे करोगे। इसमें क्या है, डिजीज प्लांट को पूर्णतया जला देना चाहिए या नष्ट कर देना चाहिए। सेकंड पॉइंट, सेट्रस प्लांटिंग के लिए डिजीज फ्री नर्सरी स्टॉक का ही यूज़ करना चाहिए और प्लांटिंग से पहले बॉर्डियोक्स मिक्सचर को स्प्रे कर लेना चाहिए और डिजीज रेजिस्टेंस वैरायटी ही उत्पन्न वो बोनी चाहिए। देखो ये है जो हमने बनाया था, इन्फेक्टेड लीफ ब्राउन स्पॉट्स, इस पर वाटरी ट्रांसल्यूसेंट स्पॉट्स लेमन पर होंगे। ये Citrus Canker Disease है। अब इसके बाद नेक्स्ट डिजीज़ आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो खूब पूछी जाती है, पोटैटो कॉमन स्कैब डिजीज़।